विल्कम बैक एप्रिमेंट मेरे नाम आशीशे और आप देखने हैं टेस्टी कोड़ी सो गाज आज किस वीडियो में देखने वाले हैं हाँ टू इंप्लीमेंट पेजिनेशन नहीं और आफ पेजिनेशन क्या ब्लाग पोस्टिकेशन और ब्लाग पोस्टिका तो उस्केश में क्हां तो बहुत जादा नीचे आजाता है लगर कोई जादा है तो जिसे नहीं पसंद आएगा वो नीचे जाता रहेगा जाता रहेगा उसे कोई काम बने दिखेगा बाद में आपको गाली देगा कोई मतलब नहीं तो उस case में हम क्या करते हैं पेजी नेशन लगाते हैं सिर्फ 5 content दिखाते हैं या 10 content दिखाते हैं उसके बाद हम next button लगा देते हैं कि next करने पर second page बजाएगा अगर user को तुम्हारा article पसंद आया तभी next करेगा नहीं पसंद आया तो simple exit मार देगा आपकी website से या web application से तो इस त अपने एंग्लर 9 के प्रोजेक्ट में इंप्लेमेंट करते हैं कि अपना प्रोजेक्ट ओपन कर लेना है विज्वल इस्टीडियो कोड़ पे और उसके बाद हम वहां पे कोड़ करेंगे उससे पहले हम एक package इंस्टॉल करेंगे जिसका नाम है ngx pagination तो चलो कैसे करते हैं आप देखना हो तो आप control plus click करके आप open कर सकते हैं visual studio code पे control plus click किसलिए मैं बोल रहा हूं कि मैं visual studio code पर रन कराने के बाद यह हमें open your browser यह link देता है link localhost column 4200 पर रन करता है project हमारा तो मैं वहां से click कर दिया हूं फिलहाल angular 9 simple pagination example देखने वाले हैं अभी हमने title दिया है और अब करने वाले हैं अपने code को तो कैसे करेंगे सबसे पहले क्या अगरने आपको आपको नया terminal open कर लेना है terminal open करने के बाद यहां type करना है यहां जो type करना है वह आपकी screen में appear हो रहा है आप वहां से देखकर type कर सकते हो npm install ngf-pagination--save enter कर देना है कुछ second के लिए wait करना है आपके इंटरेट की speed पेडिबेंड करता है कि कितनी speed में download होता है अगर आपका speed बहुत slow है तो slow download होगा और fast है तो बहुत जल्दी download हो जाएगा बहुत बढ़ा package नहीं है बहुत small package है यह library है जेक्यूरी की तो उसी पीए work करता है अगर आप custom बनाना चाहते हो तो आप custom भी बना सक प्सक्राइब करना और चैनल को भी subscribe कर सकते हो अगर आपको पसंदा है यह library मेरे package में install हो चुकिए यह देख सकते हो और ngx pagination 5.0.0 added one package from one contributors तो अब हमें क्या करना है सबसे पहले तो हमें अपने app module.ts पर जाना है जो हमारा main module होता है तो app module ts पर आते हैं और यहां पे हम सबसे import curly bracket के अंदर अब यहां पर आपको type करना है ngx pagination और इसको import करना है from अभी हमारी किसकी library है ngx की यहां ngx डालोगे sorry ngx automatically ले लेगा उसको बार इसको terminate कर देना आपको अब यह ngx module pagination module को आपको import में रखना है import है हमारा यहां पर ब्राउजर module के नीचे आप comma लगा है यहां इंपोर्ट कर सकते हो सेप कर देना है आपको इन एप मॉडूल डॉटी इस पर कुछ नहीं करना आपके सिस्टम पे कंप्लीटली यह पैकेज इंस्टॉल हो चुका है और इंपोर्ट हो चुका है ना अब हम थोड़ा सा कोड में मैनिपलेशन करेंगे जिसके थ्रू हम यहा पेज मॉडूल पेजिनेशन मॉडूल फ्रॉम ओके लाओ इसको हमने सक्सेस्पुली इंपोर्ट कर लिया है अपने लाइबरेरी में अब क्या करना है अब हमें सिंपल्जा एक वैरियेबल क्रियेट करना है क्लेक्शन नाम का जिस भी नेम से आप चाहो तो मैं यहां पर द इसको में रखेंगे सेक्वेंस में और उसको मैं प्रिजिनेशन करूँगा तो अभी हमें एक वैरियेबल यह क्लेक्शन नाम का जो एरिड़ टाइप का है अब यहां पहमें में सेंपल सा सक्वारकेट करेंगे करने करने के आपको पता ही है कर्स्ट्रक्टर लिखना है पर अब यहां पर क्या करेंगे एक लेने वाले हैं लेट आई इस इक्वल जीरो या मैं लेक्वन करता हूं लेक्वन करता हूं अब यहां पर हम एक आपजेक्ट लेते हैं अब यहां पर देते हैं और मैं ने में के अंदर मैं सि्मपर से हाँ अपडो को पता हुआ हूं दिया अब इसके बाद चाहिं hơn आई वेलू को इस पे पूट करता हो डॉलर करली ब्रेकेट एंड आई ओके नौ अब यह हमारा इंक्रीज जैसे-जैसे होगा वन बाई वन आई के वेलू पे यूजर नेम यूजर नेम यूजर नेम टाइप करता जाएगा जितना जब तक 200 से नहीं मिल जाएगा अब इसके इतना हो गया अब अब इसलेक्शन में हम इस उबजेक्श को पूछ करेंगे क्योंकि यह हमारा क्लेक्शन है इस collection के अंदर इस object की value को हम push करने वाले हैं तो push करने के लिए आपको simply बहुत कुछ नहीं करना है आपको enter करना है this dot यहां collection है collection.push पुष जावास्किप की है में predefined method आप इसको जानते होगा अगर आप नहीं पड़े तो देख लेना कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है यहां में देता हूँ ओबी जीए यहां वेरियोबल में ओट ले रहता हूं ओबी जेए ना इस से टर्मिनेट कर देता हूं और अब यहां पर हम html code करने वाले हैं तो html के लिए आपको सबसे पहले एक uel tag ले लेते हैं और इसके अंदर li tag लेते हैं और li tag के अंदर हम li में सबसे पहले लिखते हैं user name user id और इसको save करते हैं और उसके बाद second li लेते हैं जिसके li अब इस पर हम पूरा अपना data print करन में आ रहा है तो यहां पर हम देते हैं let data नाम का variable लेते हैं और collection collection यहां से copy कर लेते हैं जिससे के बाद में कुछे रजना है collection copy किया और यहां पर हमने पेस्ट कर दिया नौ यहां पर हम spend करने वाले हैं nasıl तो do fine के लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले हमें यहां पर एक फight इसनेट करना पड़ेगा पड़ेगा पिए जी एनथी एजनेट कोलन अब यहां कर लिए ब्रेकट के अंदर अब यहां फिर से हम आइटेम टाइप को डिफाइन करेंगा आइटम पेस स्को तो आइडम पर पेज़ इस फैस को दिखाओ का रिचाओ ऐसको सेब करूंगा और इसके साथ झाल इतना तो हो गया इसके साथ हम इंटरपोर्लेट भी कराने वाले हैं यूजर इड यूजर नेम को यहाँ सबसे पहले इंटर पोलेट करेंगे डेटा में लिए हैं डेटा डॉट नेम डेटा डॉट डॉट आईड इसे पर देगे यह पर एक टैग और लेंगे पैजनेट एक पंट्रोल स्नम्स यह आप टैप करने वाले हैं पैजनेट संग कंट् चेंज अधिस सब्सक्राइब करेंगे हम दाइड इवंड के थूंहेंड कराएंगे टो सबसे पहले इस प्सक्राइब लेगे प्र यहां प्ल हुआ है इसको पहले वाले टर्म पर आते हैं और यहांँ साथ क्लिक करते हैं और देखते हैं एग सब्सक्राइब है अगरई देख रहेकर है दो इसका मतलब कुछ है चलो इसको देख लिए आरे हैं कि है के वावी नाइन क्रे bell रहा है अग्लिया लॅब और यहां आईडी का आई कैपिल रखा है वहां पर हमने स्मॉल लिया है आप यहां पर देख सकते हूं यह देखो नेम का एन कैपिल है आईडी का आईडी छोटे-छोटे अगर नहीं देखोगा और जैसा कि आप देखी रहों कैसे रहा रहा है इस तरीके से एरर आएगा उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो बाकी सारी चीज़ें ठीक है सब कुछ होके है वही है से पैजिनेट किया हमने यहां पर पर पेज़ पर फाइब रख रहा हूं पांच प प्रेजिनेशन कंट्रोल नाम का प्रेडिफाइड टैग आएगा जब आप इंस्टॉल करोगे एंजी इसके बाद चलो देख लेते हैं अपर यहां पर आपर यहां पर तो यह उल में हमने घेडिंग दिया है इसको इसलिए यह भी टैग के साथ देख रहा है बट अगर और देखते हैं होता है कि नेक्स नेक्स्ट्ट्ट्ट पर क्लिक करें देखो 6 789 10 यह जितना करेंगे उतना आएगा आप 6 के तक की सेवन अपने आप प्रिंट हो जा रहा है तो इस तरीके से आप पेजिनेशन इसली तरीके सीच कर सकते हो अगर नहीं दिख्राइब जूम कर दे रहे हैं यह देखो पेजिनेशन बहुत पॉपरली वर्क कर रहा है और बहुत पर्फेक्ट लिए अगर त्रिपल डॉट पर क्लिक करोगे यहां पर आगे की वैलू नेक्स्ट ही करेगा सिर्फ एक वैलू दो दो वैलू को नेक्स्ट गए है एटीन एटीन गार टॉन्टी हो जाएगा यह देखो यह दो 20 22 इस तरीके से आप फेजिनेशन अपने एंगर लाइन के अप्ऩिकेशन में अड़ कर सकते हैं बहुत इजी हो बहुत सिंह पल यह क्लाइंट साइट प्पेजिनेशन नेक्स बीडियो में बताने वाला हम सर्फाइड प्ईजिनेशन तो मिलते हैं बीडियो में अबता के लिए बबाए